बच्चों, कैसे हो? आशा करती हूँ, आशा करती हूँ आपके एग्ज़ाम बहुत अच्छे से हुए होंगे और संस्कृत की क्लास में आपका पुनः स्वागत है। देखो बच्चों, हम पढ़ रहे थे संस्कृत का लेसन नंबर फोर्टीन, जो कि आपका लास्ट चैप्टर है। उसकी रीडिंग और हिंदी हमने पढ़ ली थी। तो आज हम इसकी शब्दार्थ देखेंगे पहले और फिर उसके बाद इसकी एक्सरसाइज करेंगे। ठीक है? सिंपल सा था अज, आह, आ, च। तो इसमें अजीज नाम का एक लड़का होता है जो कि क्या करता है, वो अपने मालिक की सेवा करता रहता है और उसको एक दिन छुट्टी चाहिए होती है, लेकिन उसका जो मालिक होता है वो छुट्टी देना नहीं चाहता और उसके लिए एक शर्त रखता है कि मुझे ऐसी कोई दो वस्तु लाओ जिसे देख के मैं चिल क्या करूँ, आ आ, और मतलब अरे अरे ऐसे जोर से चिल्लाऊं दर्द के मान, ऐसी कोई दो चीज़ें लाओ। तो वो सारी जगह ढूंढता है, आकाश से पूछता है, पृथ्वी से पूछता है, इधर उधर घूमता है, लेकिन उसे ऐसी कोई भी चीज़ नज़र नहीं आती। तो फिर उसे एक कहीं से एक बूढ़ी औरत मिलती है और वह अपना दुख उस बूढ़ी औरत को बताता है। तो वो औरत समझ जाती है कि मालिक क्या है, चालाक है और उसको उसका धन नहीं देना चाहता। तो इसलिए वो उसे दो वस्तु देती है और कहती है तुम अपने मालिक के पास जाओ। और वो मालिक के पास आता है तो मालिक उसको देख के आश्चर्यचकित हो जाता है और वो एक बक्सा उसको या एक बॉक्स उसे देता है। तो उसमें से दो छोटे छोटे बर्तन थे। जब मालिक पहला बर्तन खोलता है तो उसे एक मधुमक्खी निकलती है और उसके हाथ को काट लेती है। तो मालिक मालिक चिल्लाता है आह। और फिर जब वो दूसरा बर्तन खोलता है उससे दूसरी मधुमक्खी निकलती है और मालिक जोर से चिल्ला उठता है आह, दर्द के मारे। तो इस प्रकार से वो क्या हो गया, सफल हो जाता है और मालिक उसे उसका सारा धन दे देता है, छुट्टी का धन भी दे देता है। तो ये आपकी कहानी थी। इसका गद्यांश आपका गद्यांश आएगा और उसकी हिंदी लिखने के लिए आपको फाइनल पेपर में आएगी, इसलिए इसकी हिंदी ध्यान से देखना और लिखना भी। तो शब्दार्थ देखते हैं। लीना संलग्न तल्लीन, वाच्छति चाहता है या चाहती है, कोपि कोई भी, आने लाओ, आहा कष्ट सूचक अव्यय, आहा पीड़ा सूचक अव्यय, यानी दर्द के मारे जो हमारे मुंह से निकलता है वो शब्द। फिर है आने तुम लाने के लिए, निर्गच्छति निकलता है, इतस्तः इधर उधर, धनाम पृथ्वी को, प्राप्स्यसि सॉरी प्राप्स्यति पाएगा, व्यथाम दुख को, सदा तत्काल तुरंत, अप्रय दे दो, उद्घाटती खोलता है। तो इस तरह से ये तो इसके शब्दार्थ हुए, इनको लर्न कर लेना क्योंकि शब्दार्थ भी आपको लिखने के लिए आते हैं। फिर इसकी पहला प्रश्न है आपका, इसमें अधोलिखित पदानाम समुचितान अर्थान मेलयत। तो उचित समानार्थक शब्दों को आपको इसका मिलान करना है। देखो हस्ते, हस्ते मतलब होता है हाथ, और हाथ को संस्कृत में दूसरा क्या कहते हैं? कर। तो हस्ते करे, सदा क्या क्या, सदा शीघ्रम, सहसा अक्षमात, धनम द्रविणम, आकाशम गगनम, धराम पृथ्वीम। फिर है आपका क्वेश्चन नंबर टू, मंजूषात उचितम विलोम पदम चित्वा लिखत। चतुरा मूर्खा, आनेतुम नेतुम, निर्गच्छति प्रविशति, स्वामी सेवका। फिर है आपका प्रसन्ना दुखिता, उच्चे नीचे। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका मंजूषात उचितम अव्ययपदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। आपका क्या है, अव्यय पद दे रखे हैं और उनको चुनकर आपने रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। बालका बालिका क्रीड़ा क्षेत्रे क्रीडन्ति, तो क्या आएगा? बालका बालिका च, क्या आएगा यहाँ पे? च क्रीड़ा क्षेत्रे क्रीडन्ति। मेघा डैश गर्जन्ति, मेघा उच्चे गर्जन्ति, क्या आएगा? उच्चे। बका हंसा श्वेतम भवति, बका हंसा इव श्वेतम भवति। सत्यमेव जयते बोलते ना, सत्यम एव जयते, सत्यम प्लस एव सत्यमेव होता है, ठीक है, सत्यम एव जयति। अहम पठामि त्वं डैश पठ, तो क्या आएगा? अपि। अहम पठामि त्वम अपि पठ, ठीक है। तो इस तरह से पहले का च, दूसरे में उच्चे, तीसरे में इव, चौथे में एव और पांचवें में अपि, इस तरह से रिक्त स्थान पूरे करोगे।
फिर है क्वेश्चन नंबर फोर है, अधोलिखितानाम प्रश्नानाम उत्तरम लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर लिखो। अजीजा गृहम गंतुम किम वाच्छति? अजीज घर जाने के लिए क्या चाहता था? अवकाश। क्या चाहता था? अवकाश। तो क्या आएगा? अजीजा गृहम गंतुम अवकाशम वाच्छति। फिर है स्वामी मूर्खा आसीत् चतुरा व। स्वामी मूर्ख था या चतुर? तो क्या आएगा? स्वामी चतुरा आसीत। क्या आएगा? स्वामी चतुरा आसीत। अजीजा काम व्यथाम श्रावयति। अजीज किससे अपनी व्यथा सुनाता है या ना अपना दुख किसको सुनाता है? अजीजा वृद्धाम व्यथाम श्रावयति। अन्य मक्षिका कुत्र दसति? दूसरी मक्खी ने कहाँ काटा था? तो अन्य मक्षिका ललाटे दसति। स्वामी अजीजाय किम दातुम न इच्छति? स्वामी अजीज को क्या देना नहीं चाहता था? छुट्टी नहीं देना चाहता था। तो क्या आएगा? स्वामी अजीजाय अवकाशम न इच्छति। फिर है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, निर्देशानुसार लकारम परिवर्तनम कुरु। देखो बच्चों, ये लेसन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये दो क्वेश्चन तो एग्जाम में अवश्य आते हैं, फिफ्थ और सिक्स। इसको ध्यान से देखना, मैं अभी पीडीएफ भी भेज दूंगी। अब इसी में आपको बताती हूँ आगे के क्वेश्चन आंसर, तो आप उसको अगर पीडीएफ में पीडीएफ ना मिले तो आपको ये वाली वीडियो आप अवश्य देखना और इससे अपना अपनी कॉपी में काम कर लेना, क्योंकि इससे ये दो क्वेश्चन बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। इस लेसन से कम से कम आपका बीस नंबर का पेपर तैयार होता है। देखो पाँच नंबर के आपकी क्वेश्चन वो हो गया, हिंदी लिखने के लिए आएगी, पाँच नंबर के एक या दो नंबर के शब्दार्थ आ जाते हैं। फिर विलोम शब्द है, समानार्थक शब्द है, क्वेश्चन आंसर है, रिक्त स्थान भी आ जाते हैं एक दो। और ये दो क्वेश्चन तो अवश्य आते हैं, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपके सिलेबस में केवल दो ही चैप्टर में, ये नीचे सिक्स वाला क्वेश्चन तो केवल इसी चैप्टर में है, तो इसलिए ये क्वेश्चन तो अवश्य आता ही है। इस तरह का कोई दूसरा क्वेश्चन नहीं, इसलिए इसको तो सिक्स वाले को तो समझो कि ये जैसा ज्यों का त्यों आपके पास आएगा। और ये फिफ्थ वाला जो क्वेश्चन है, ये इससे भी, ये आपके पास दो चैप्टर में ऐसा है, एक क्रीड़ा स्पर्धा वाले में और एक इसमें, तो इन दोनों से मिला के एक आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन ये आ जाता है। तो ये भी निर्देशानुसार लकार परिवर्तन करो, यानी निर्देश के अनुसार आपको इसकी वाक्य चेंज करने हैं।
तो ये दो क्वेश्चन तो आपका हंड्रेड परसेंट है कि आपके एग्ज़ाम में आएगा, तो इसलिए आप इसको ध्यान से देखिए। पहला है अजीजा परिश्रमी आसीत और ब्रैकेट में लिखा है लट लकारे, ठीक है। तो आपको इसको लट लकार में बदलना है। तो पहला आपका किस लकार में है? अजीजा परिश्रमी आसीत, अजीज परिश्रमी था भूतकाल में, किसमें ये? लट लक, लंग लकार में। तो आपको इसको किसमें करना है? लट लकार वर्तमान काल में बना। तो ये क्या आएगा? अजीजा परिश्रमी अस्ति। लास्ट वाला आसीत को आपको अस्ति, इसमें था और इसमें है, इसलिए मतलब भूतकाल को आपने वर्तमान काल में चेंज किया। फिर आपका क्वेश्चन आता है का, अहम शिक्षकाय धनम ददामि। सबसे पहले आपको वाक्य पहचानना आना चाहिए कि आपका वाक्य क्या दे रखा है। अहम शिक्षिकाय धनम ददामि, मैं शिक्षक को धन, शिक्षक के लिए धन देता हूँ। तो आपको अब ये क्या लट लकार में, यानी ये है आपका लट लकार में आपका सेंटेंस दिया है, आपको लृट लकार यानी भविष्य काल में इसको चेंज करना है। तो अहम भी वैसे ही रहेगा, शिक्षकाय वैसे रहेगा, धनम भी वैसे रहेगा, केवल ददामी को आपको चेंज करना है। क्या आएगा? दास्यामी। क्या आएगा इसमें? दास्यामी। फिर है परिश्रमी जना धनम प्राप्स्यति, तो ये भी आपका लट लकार प्राप्स्यति भविष्यत काल यानी लृट लकार में आपको लट लकार, तो आपको वर्तमान काल में इसको चेंज करना है। आपका ये किसमें दे रखा है? भविष्य काल में दे रखा है और आपको इसको लट लकार यानी देखो बच्चों, लंग लकार होता है भूतकाल, लट लकार होता है वर्तमान काल और लृट लकार होता है आपका भविष्य काल। तो आपको ये लकार पहचानने आने चाहिए। प्राप्स्यति तो परिश्रमी जना धनम प्राप्स्यति, तो इसको आपको लट लकार यानी वर्तमान काल में, तो ये प्राप्स्यति को बदलना, परिश्रमी भी वैसे रहेगा, जना धनम वैसे रहेगा, प्राप्स्यति का क्या आएगा? प्राप्नोति। क्या आएगा? प्राप्नोति। तो आएगा परिश्रमी जना धनम प्राप्नोति। फिर है स्वामी उच्चे वदति। अब ये आपका लट लकार वर्तमान काल में दिया है, आपको लंग लकार यानी भूतकाल में बदलना है, तो वदति का अवदत आ जाएगा, बस स्वामी उच्चे अवदत। फिर है आपका अजीजा पेटिकाम गृह्णाति, तो ये लट लकार में है, आपको किसमें करना है? सॉरी, ये लट लकार में आपको लट लकार में इसको चेंज करना है। तो क्या आएगा? अजीजा पेटिकाम गृह्णस्यति, स्यति आ जाएगा बस, गृह्णसति।
फिर है त्वम उच्चे पठसि, लोट लकारे बदलना है तो आपको ये क्या है, त्वम उच्चे पठ, ठीक है। इसकी अभी मैं अभी आके मैंने इसके सॉल्व करके रखा हुआ है तो आपको दिखा दूंगी, वो आप कर लेना नोटबुक में। अधोलिखितानि वाक्यानि घटनाक्रमानुसार लिखत। अब ये वाक्य दे रखे हैं ऊपर नीचे, आपको ये जो वाक्य पहले आया उसको पहले करना है, जो बाद में आया वो बाद में करना है। तो स्वामी अजीजाय अवकाशस्य धनम पूर्णम धनम ददाति, तो ये तो लास्ट में आया था कि उसने पूरा धन दे दिया। अजीजा सरला परिश्रमी च आसीत, ये सबसे पहले आपका ये आएगा। फिर दूसरा आएगा आपका एकदा सा गृहम गंतुम अवकाशम वाच्छति। फिर तीसरा है आपका अजीजा पेटिकाम आन्यति। फिर है मक्षिके स्वामिना नम दसता। फिर पीड़िता स्वामी अत्युच्चे चित्करोति। और लास्ट में आएगा स्वामी अजीजाय अवकाशम सॉरी अवकाशस्य पूर्णम धनम ददाति। तो इस तरह से आपको इसे ये सीक्वेंस में लिखना है, जो वाक्य पहले आया है उसको पहले और जो बाद में आया है उसको बाद में लिखना है। आपको ये करना है। अजीजा गृहम गंतुम अवकाशम वाच्छति, स्वामी चतुरा आसीत, अजीजा वृद्धाम ये आप मैंने आंसर आंसर इसमें लिख दिए हैं, आप इसको अपनी नोटबुक में कर लीजिए। इसकी पूरी एक्सरसाइज इसी वीडियो के माध्यम से आप इसको कर लीजिए। एक एक पैराग्राफ करके आप हिंदी लिखिए, फिर उसको हिंदी लिख के फिर इसके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर, सेकंड का आंसर, थर्ड का आंसर, फोर्थ का आंसर, फिफ्थ का आंसर और सिक्स का आंसर ये दे रखा है। आप आराम से अपनी नोटबुक में इस सारे क्वेश्चन आंसर कीजिए। तो आज के लिए धन्यवाद। लगभग आपका सिलेबस इसका कंप्लीट हो चुका है लेसन। फिर आगे देखती हूँ व्याकरण पोर्शन मैं कराऊंगी, तो अभी आप इतना कीजिए।